किसी का दिल इतना न दुखाओ कि वो अल्लाह के सामने तुम्हारा नाम लेकर रो पड़े। साइल को साइल बनने से पहले ही मदद दे दो, साइल को सवाल करने की अजियत से बचाया करो। अगर गरीब फाके से मर रहा हो तो अमीर यकीनन बदहज़मी से मरेगा। अपना हिस्सा मांग कर तो देखें, रिश्ते बेनकाब हो जाएंगे, और अपना हिस्सा छोड़कर तो देखें, कांटे भी गुलाब हो जाएंगे। नफ़रत गुनाह से करो, गुनाहगार से नहीं, शायद वो आपकी मोहब्बत में आकर गुनाह करना ही छोड़ दे। गुस्सा इंसान की अक्ल को जंग लगा देता है जो कभी ख़त्म नहीं होता। बुराई का तोड़ सिर्फ नेक अमल है, चुप बैठने से ये और बढ़ेगी। जब आंखें नफ्स की पसंदीदा चीज़ें देखने लगें तो दिल अंजाम से अंधा हो जाता है। तन्हाई एक बहुत बड़ी ताकत है जिसे संभालना कमज़ोर लोगों का काम नहीं और उसे बहुत कम लोग संभाल पाते हैं। हालात और वक्त की तब्दीली से बदलने वाले ताल्लुक से बेहतर है कि इंसान तन्हा रहे। तन्हा शख्स महफूज है। हर गुनाह की तकमील दो से होती है। किसी जाहिल आदमी को दलील देना खुद को जलील करने के बराबर है। आज नौजवान बुराई में इसलिए मुब्तला हैं कि अच्छे लोग उनके सामने अच्छी बात कहने पर शर्म महसूस करते हैं। मोहब्बत में गैर से राय लेना हराम है। अल्लाह ने औरत को तीसरी आंख भी दी है जिससे वो मर्द हजरात के अंदाज को पहचानती है जिस अंदाज से वो उसे देखता है। ज़िल्लत बर्दाश्त करने से मौत बेहतर है। तुम्हारे जिस्म के ये अज़ा अगर सुन्न होने लगे तो ये मौत के करीब आने की निशानी है। तुम्हारे पाँव का अंगूठा और पाँव की तली। दो किस्म के लोग फजूल गुफ्तगू से बच सकते हैं, एक जिसमें जिक्र की कसरत हो, दूसरा जिसमें इल्म की कसरत हो। नापाक ज़िंदगी पाकीज़ा ख्याल से महरूम रहती है। अपने बच्चों की तमाम ज़रूरतें खुद पूरी करो और उनको ऐसे उम्दा तरीके से रखो कि वो दूसरों की तरफ ना देखें। दुख रूहानियत की सीढ़ी है, उस पर सिर्फ साबर और शाकिर ही चढ़ सकता है। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी पीठ पीछे तारीफ करें तो फ़ौरन फौत हो जाएं, क्योंकि जीते जी तो ऐसा मुमकिन नहीं है। वो शख्स अपना वक़ार खो बैठता है जो हर वक्त तंजिया लहजा रखे। जब लोग आपसे कहें कि हम आपसे तंग हैं तो समझ जाएं आप असूल परस्त हैं या फिर आप ही गलत हैं। जिसे कोई ईज़ा ना पहुँचे उसमें कोई खूबी नहीं। शिकस्ता कब्रों पर गौर करो कि कैसे कैसे हसीनों की मिट्टी ख़राब हो रही है। जब किसी का राज दरियाफ्त करना हो तो खामोशी ज़रूरी है। तुम्हारी असल हस्ती तुम्हारी सोच है, बाकी तो सिर्फ हड्डियां और गोश्त है। जो शख्स बर्दाश्त का फ़न जानता है वो ज़िंदगी की कोई जंग नहीं हार सकता।